सब्सक्राइब करें हमारी यूट्यूब चैनल देवी प्रतिभाजी को और श्रवण करें भागवत कथा की महिमा का साथी बेल आइकन को दबाना ना भूले आपको ये पांच सुपना दिख जाए तो आप समझ लिजिए बहुत जल्दी धनवान बनने का संकेत है ये पांच प्रकार के सुपना है अगर आपको भी दिख जाए तो समझ लिजिए बहुत जल्दी लक्षमी जी कृपा करने वाली है वो कौन सा पांच प्रकार के सुपना द्यान से सुनिएगा, देखिए अगर आपको दिखे, सुपना में आप बहुत अमुल्य मोटर कार से, मोटर वाइक से या फिर कार से आप कहीं पर जाते हैं, बहुत महंगी गाड़ी से अगर आप सफर करते हैं, सुपना आपको ऐसा दिखाई दे, तो समझ लिजिए, इसका म किसी को दिखाई दिया कि कोई किसी को उधार पैसा दे रहा है, सुपना में, उधार पैसा दे रहा है, या फिर कुछ अच्छा सा, कुछ बस्तु भेट कर रहा है, गिप्ट कर रहा है, अगर ऐसा सुपना में दिख जाता है, तो इसका भी मतलब यही है, कि बहुत जल्दी धन की प्राप्ती होने वाले हैं। दो सपना हो गया। गाड़ी से सफर करते हैं, महेंगी गाड़ी से सफर करते हैं, या फिर किसी को उधार देते हैं, गिफ्ट भेट करते हैं, तो ये दो सपना का संकेत धनवान होने वाला है। बहुत जल्दी आप धनवान होंगे तीसरे नमबर में है अगर आपको सुपना में परियों का दर्शन हो जाए देवियों का दर्शन हो जाए तो इसका अर्थ है बहुत जल्दी मा लक्षमी आपके उपर कृपा करने वाली है धनवान होने का ये संकित है और चौथे नमबर में बताया कि आपको दिख जाए पका हुआ गेहूं खेत में अगर आपको दिखाई दे बहुत ज़्यादा गेहूं पका हुआ है ऐसा सुपना दिख जाए तो इसका भी मतलब बहुत सिग रही धनवान आप बनने वाले हैं और पांचवे नमबर में कहते हैं सुपना में आपको हात पेर दर्द हुआ ये अनुभव आप सुपना में करते हैं हात दर्द पेर में दर्द ऐसा अनुभव आप सुपना में करते हैं इसका मतलब ही बहुत जल्दी धन प्राप्त होने वाला है ये पांच प्रकार के सपना अगर दिख जाए तो किसी को मत बताईएगा लोगों का आदत होता है कि कुछ सपना दिख जाए तो बहुत ज्यादा इधर उधर बताते हैं इसका संकित क्या है आप ये सुन लिए आप सुन करके आप स्वयम समझ लेजिए ये सपना आया इसका संकित क्या है इसका अर्थ क्या है प्यार से बोलो राधे राधे